Hi everyone, welcome to Sleepy Classes. Guys आज हम डिस्कस करेंगे DAILY DOSE में हिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चंस। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। चार स्टेटमेंट है हमारे पास, देखते हैं कौन सी सही है कौन सी गलत। अब देखिए फर्स्ट स्टेटमेंट हमें क्या कहती है, Chandragupta first was the first ruler of Gupta dynasty, second Srigupta was the founder of Gupta dynasty, third statement है Chandragupta first was the first ruler of Gupta dynasty who assume the title of Maharaja Dhiraj, and fourth statement है Biyana hoard the biggest hoard of Gupta gold coins. ठीक है जी, अब चार स्टेटमेंट है आपके पास, वीडियो को पॉज कीजिए, फाइव सेकंड का टाइमर ऑन कीजिए एंड फर्स्टली इस क्वेश्चन को खुद से अटेम्प्ट कीजिए, देन हम डिटेल में तो डिस्कस करेंगे ही। चलिए होपफुली अभी तक आपने इसका करेक्ट आंसर मार्क किया होगा। इसका सही आंसर है आपका सी। फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पर आपकी रॉन्ग है, बाकी सभी के सभी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। ठीक है जी, अब देखिए चंद्रगुप्त फर्स्ट के रिगार्डिंग अगर ऐसे पूछा जाता कि रियल फाउंडर कौन है गुप्ता डायनेस्टी के, तो आपका यहाँ पर चंद्रगुप्त फर्स्ट सही आंसर होता। अब मैं क्रोनोलॉजी में एक बार बता देता हूँ तो आपको कभी भी दिक्कत नहीं आएगी। देखिए श्रीगुप्त फाउंडर थे गुप्ता डायनेस्टी के, ठीक है जी, और इनका जो अंपायर है वो सिर्फ और सिर्फ मगध तक ही सीमित था। Then Ghatotkacha, then Chandragupta first, उसके बाद समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त सेकंड, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रूलर रहे हैं चंद्रगुप्त सेकंड, और इनके समय में नाइन जेम्स हुआ करते थे जैसे अकबर के समय में होते थे। ठीक है जी, एंड देन, uh, कुमार गुप्त, और कुमार गुप्त ने ही नालंदा यूनिवर्सिटी की शुरुआत करी थी। ठीक है जी, Skandagupta last strongest ruler of Gupta dynasty, यहाँ पर ध्यान से समझना, लास्ट स्ट्रॉन्गेस्ट रूलर। अगर आपसे वैसे क्वेश्चन पूछा जाए लास्ट रूलर कौन थे गुप्ता डायनेस्टी के, विष्णुगुप्त। ठीक है जी, अब देखिए श्रीगुप्त के पास ऐसा सच कोई टाइटल था, जैसे यहाँ पर थर्ड स्टेटमेंट में आप देख पा रहे हो चंद्रगुप्त फर्स्ट ने कौन सा टाइटल एज्यूम किया था, महाराजा धीराज। ठीक है जी, अब अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए श्रीगुप्त के रिगार्डिंग तो आप क्या यहाँ पर आंसर करेंगे, आदिराज। और ये जो आदिराज का टाइटल है ये हमें कहाँ से पता लगता है कि इन्होंने ये टाइटल एज्यूम कर रखा था, copper plate inscription of Prabhavati Gupta, यहाँ पर डिस्क्राइब किया हुआ है श्रीगुप्त एज अ आदिराज। ठीक है जी, उसके बाद घटोत्कच के बारे में ऐसा कोई टाइटल की हमें जानकारी मिलती नहीं है। समुद्रगुप्त को आपको पता ही है इंडियन नेपोलियन कहा जाता है क्योंकि इन्होंने अपनी टेरिटरी को एक्सपेंड किया था पूरे इंडिया, इवन जो इंडोनेशिया के आइलैंड्स हैं वहां तक फैला लिया था। ठीक है जी, और इनको इंडियन नेपोलियन किसने कहा, वी ए स्मिथ। उसके बाद चंद्रगुप्त सेकंड नाइन जेम्स थे और इनके पास बहुत सारे टाइटल्स थे जैसे विक्रमादित्य, देवगुप्त, देवराज। ठीक है जी, और बहुत ही इंपॉर्टेंट रूलर रहे हैं। चलिए आज का मेरे क्वेश्चन है आपसे, इसका आंसर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में, कितने रूलर्स ने विक्रमादित्य की टाइटल को अडॉप्ट किया था।
और ये टाइटल आपने मुगल्स के टाइम में भी सुना होगा, ठीक है जी। तो ये मुझे आंसर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में, कितने रूलर्स ने विक्रमादित्य का टाइटल एज्यूम किया था। उसके बाद कुमार गुप्त बहुत ही इंपॉर्टेंट रूलर थे, इन्होंने नालंदा महावीर जो यूनिवर्सिटी है उसकी शुरुआत करवाई थी, एक तरह से उसकी नींव रखी थी। एंड कुमार गुप्त कौन से गॉड को मानते हैं, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा एसएससी में पूछा गया है, कार्तिकेय भगवान को, ठीक है जी। और स्कंद गुप्त जो है ये लास्ट स्ट्रॉन्गेस्ट रूलर है, एंड then last ruler जो है वो है विष्णुगुप्त, ठीक है जी। तो चलिए होपफुली आपको फर्स्ट क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। एंड बहुत सारे जो हमें एक तरह से गोल्ड कॉइन्स हैं वो मिले हैं बयाना होर्ड से। सेकंड क्वेश्चन है, consider the following statement about the Ibadat Khana. Ibadat Khana house of worship, ठीक है जी। तीन स्टेटमेंट है यहाँ पर, देख लेते हैं कौन सी स्टेटमेंट सही है कौन सी नहीं। अब फर्स्ट स्टेटमेंट हमें क्या कहती है, the Ibadat Khana was established in 1575 AD। And second statement, the religious debate of Ibadat Khana did play role in the development of religious view of Akbar. Third, Ibadat Khana was open for all religious leader in the later period, ठीक है जी। फर्स्टली इसको स्टार्ट किया गया था इस्लाम के लिए, देन इसको ओपन कर दिया गया था रिलीजियस लीडर जो आ, मतलब आप ऐसे समझ लो सभी धर्म के लिए। चलो थर्ड स्टेटमेंट तो मैंने आपको बता दिया सही है, बाकी आपको बताना है फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट में से कौन सी सही है। वीडियो को पॉज कीजिए और अच्छे से ध्यान से सोच कर इसका आंसर मार्क कीजिए। चलिए होपफुली अभी तक आपने इसका सही आंसर मार्क किया होगा। इसकी तीनों स्टेटमेंट ही सही है तो आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। तीनों स्टेटमेंट यहाँ पर बिल्कुल सही है। इबादत खाना स्टैब्लिश करा गया था 1575 में अकबर के द्वारा। कहाँ पे किया गया था? फतेहपुर सीकरी, नियर अबाउट आगरा, ठीक है जी। इसको क्या कहा जाता है? House of worship. और यहाँ पर अकबर ने बेसिकली सभी जो धर्मगुरु हैं उनको बुलाया था रिलीजियस डिबेट के लिए, और अकबर चाहते थे एक प्रॉपर कंक्लूजन निकले, सभी धर्म के बारे में हम जान सकें। और इसका कंक्लूजन ये निकला था कि अकबर ने देखा कि यहाँ पर सभी धर्म को लेकर कहीं ना कहीं एक रिजिडिटी है, ठीक है। तो क्यों ना एक ऐसा धर्म बनाया जाए जिसको लेकर आने वाले टाइम में कोई ऐसा कन्फ्लिक्ट ना देखने को मिले। और इन्होंने एक धर्म बनाया जिसका नाम था दिन ए इलाही। और दिन ए इलाही एक क्वेश्चन पूछा जाता है इसके रिगार्डिंग कि आईने अकबरी, जो एक तरह से बायोग्राफी थी अकबर की, उस बुक में दिन ए इलाही को हम किस नाम से जानते हैं? तौहीद ए इलाही। ऐसे क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, एग्जामिनर आपको डेफिनेटली कंफ्यूज करने की कोशिश करता है। तो याद रखना तौहीद ए इलाही आ, कौन सी बुक में लिखा हुआ है? आईने अकबरी। अच्छा, आईने अकबरी हमने अब यहाँ पर अगर नाम कंसिडर कर ही लिया है तो हमें ये भी पता होना चाहिए आईने अकबरी लिखी किसने थी? अबू फैजल ने।
अबुल फैज़ल अकबर के समय में उनके एज अ पोएट होते थे, मतलब ये नाइन जेम्स में शामिल थे। नाइन जेम्स में बहुत ही एक इंपॉर्टेंट रोल था अबुल फैज़ल का, ठीक है जी। एक इनके ब्रदर भी थे फैज़ी, वो भी पोएट थे, पर्शियन पोएट्री करते थे, ठीक है जी। अब देखिए दिन ए इलाही को तौहीद ए इलाही कहा जाता है। अच्छा चलिए एक क्वेश्चन यहाँ पर, चलिए इसका आंसर मैं ही देता हूँ आपको। तौहीद ए इलाही जो आईने अकबरी में जिसका जिक्र है, इसमें ये भी मेंशन है कि जो दिन ए इलाही है, जो सभी धर्म का एक तरह से कंट्रीब्यूट करके बनाया गया था, इसको कितने लोगों ने माना था? ओनली 18। और इसमें एक ही हिंदू थे जिन्होंने दिन ए इलाही को अडॉप्ट किया था एज अ धर्म या माना था, तो उनका नाम है महेश दास, या इनको आप बीरबल के नाम से भी जानते हो, बात एक ही है। वैसे आपने बीरबल के नाम से सुना होगा, ये भी नवरत्नों में शामिल थे, नाइन जेम्स में शामिल थे, ठीक है जी। तो ऐसे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आपको याद रखना है इबादत खाना कब बनाया गया था, 1578 में। दिन ए इलाही कब आया था, 1582 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। और यहाँ पर डिटेल इन्फॉर्मेशन है, जब मैं पीडीएफ शेयर करूँगा Telegram Channel पर, देन आपने ये डिटेल इन्फॉर्मेशन को अच्छे से रीड करना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, with reference to the entry of European power into India, which of which one of the following statement is not correct. ठीक है जी, यूरोपियन पावर्स आपको पता है बहुत सारी यूरोपियन कंपनीज इंडिया में आई, तो देख लेते हैं कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर सही नहीं है। ए स्टेटमेंट है the Portuguese capture Goa in 1499, ठीक है जी। बी स्टेटमेंट है the English open their factory in South India at Masulipatnam, मतलब साउथ में फर्स्टली जो फैक्ट्री लगाई गई थी वो मसूलीपट्टनम में लगाई थी, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट, सी स्टेटमेंट है in eastern India the English company open its first factory in Odisha in 1633 and D statement है under the leadership of Dupleix the occupied Madras in 1746। तो फोर स्टेटमेंट है, ध्यान से पढ़िए इसको एंड इस वीडियो को पॉज करके इसका सही आंसर मार्क कीजिए कि यहाँ पर आपको बताना क्या है कि कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। चलिए होपफुली अभी तक आपने इसका सही आंसर मार्क किया होगा। इसका सही आंसर है ए। अब देखिए पोर्तुगीज ने गोवा को कैप्चर किया था 1510 में बीजापुर के सुल्तान से, ठीक है जी। अब यहाँ पर 1498 में तो वास्को डी गामा आए थे, ठीक है जी। वास्को डी गामा आए, उसके बाद एक पर्सन आए, उनके साथ अरेबियंस ने कुछ अच्छा नहीं यहाँ पर बर्ताव किया, क्योंकि मैंने आपको काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया है मॉडर्न हिस्ट्री के, अगर आपने मेरे लेक्चर्स देखे हैं, जो ये वाला रीज़न था जहाँ पर वास्को डी गामा पहुँचे थे और इनका स्वागत करा था जैमोरिन ने, और क्यों आए थे वास्को डी गामा या क्यों यूरोपियन कंपनीज इंडिया को एक तरह से डिस्कवर करना चाहती थी। देखो ये जो मिडिल कंट्रीज़ आपको देखने को मिल रही हैं, जो जिनको आज की डेट में हम मिडल ईस्ट या अरेबियन कंट्रीज़ कहते हैं, इन्होंने अपनी कंप्लीटली मोनोपोली कर ली थी। ये इंडिया से मसाले लेकर जाते थे और यूरोप में भेज देते थे, ठीक है जी। काफ़ी अच्छा खासा मुनाफा कमा रहे थे यहाँ पर, क्योंकि सिल्क रूट अल्टीमेटली यहाँ पर ब्लॉक हो चुका था, क्योंकि टर्की वाले रीजन में रोमन एम्पायर का कब्जा था। तो इसको देखते हुए यहाँ पर यूरोपियंस चाहते थे कि इंडिया या फिर जो चाइना वाला रीजन है इसको हम खोज निकालें, इसको डिस्कवर कर लें। और क्योंकि अरेबियंस की मोनोपोली बनी हुई थी, जब यहाँ पर यूरोपियन पावर्स ने एक तरह से इंडिया को डिस्कवर कर लिया, सबसे पहले पुर्तगीज आए थे वास्को डी गामा 1498, ठीक है जी। उस समय अरेबियंस को बिल्कुल भी ये बात मंजूर नहीं थी कि यूरोपियंस यहाँ पर एंटर करें और जो इनकी मोनोपोली है उसको तोड़ें। तो अरेबियंस एंड पुर्तगीज का काफ़ी कन्फ्लिक्ट हुआ था। अल्टीमेटली फिर वास्को डी गामा भी सेकंड इन्होंने विजिट करी थी और वास्को डी गामा ने बहुत यहाँ पर ब्लड शेड किया था, ठीक है जी। और यूरोपियन पावर कहीं हद तक एस्टेब्लिश होने में जो योगदान रहा है वो वास्को डी गामा का भी है, ठीक है जी। तो सेकंड स्टेटमेंट आपको यहाँ पर फर्स्ट स्टेटमेंट समझ में आ गई। सेकंड स्टेटमेंट है English open their first factory in south at Masulipatnam. बिल्कुल सही, मसूलीपट्टनम में इन्होंने फर्स्ट ही फैक्ट्री लगाई थी अपनी 1611 में, ठीक है जी। और उसके बाद उड़ीसा में 1633 में, ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। और डुप्लेक्स कौन सी कंपनी के बहुत ही इंपॉर्टेंट लीडर थे, फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी। और इनके समय में जो फ्रेंच है वो बहुत ज़्यादा एक तरह से डोमिनेट कर रही थी। और कर्नाटकी वार्स में मैंने बताया भी था डुप्लेक्स का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। चलिए बाकी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मेंशन है, इसको एक बार देख लेना। फोर्थ क्वेश्चन है consider the following statement in regards to Swadeshi movement. Swadeshi movement हमारे इंडिया में सबसे पहले बेसिकली कब स्टार्ट करा गया था और इसके रिगार्डिंग हमें देखना है कि कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। अगेन यहाँ पर तीन स्टेटमेंट है, हम देखते हैं यहाँ पर कौन सी स्टेटमेंट सही है कौन सी नहीं। फर्स्ट स्टेटमेंट है the movement had its genesis in the anti partition movement against the British decision to partition of Bengal, ठीक है जी। सेकेंड स्टेटमेंट है the movement did not witness any participation from women and rural population in the politics. Third statement है the movement was the confined to the region of Bengal only and failed to the outreach other region of the country. बहुत ही इजी क्वेश्चन है, तीनों स्टेटमेंट को ध्यान से देखिए और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर मार्क कीजिए। होपफुली अभी तक आपने इसका सही आंसर मार्क किया होगा। इसका सही आंसर है ए। यहाँ पर सिर्फ पहली ही स्टेटमेंट सही है, बाकी दोनों स्टेटमेंट का कोई सेंस ही नहीं बन रहा। अब देखिए फर्स्ट स्टेटमेंट को ध्यान से समझिए। 1905 में जब लॉर्ड कर्जन ने पार्टीशन ऑफ बंगाल डिक्लेयर कर दिया था तो उस समय हमारे देश में जो इंडियन नेशनल कांग्रेस थी उन्होंने डिक्लेयर कर दिया था कि हम स्वदेशी मूवमेंट या फिर आप ऐसे इसको समझ सकते हो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट लॉन्च करेंगे, ठीक है जी। मतलब हम एक तरह से जितना भी विदेशी जो हम गुड्स इस्तेमाल करते हैं उसका हम बहिष्कार करेंगे, ठीक है जी। तो स्वदेशी मूवमेंट लॉन्च करा गया था और इसका रिजल्ट अल्टीमेटली ये निकला कि इंडियन नेशनल कांग्रेस भी टू पार्ट्स में डिवाइड होगी, मॉडरेट एंड एक्सट्रीमिस्ट। और एक्सट्रीमिस्ट की बदौलत यहाँ पर जो पार्टीशन ऑफ बंगाल है वो रुक पाया था। एक्सट्रीमिस्ट लीडर आपको यहाँ पर याद रखने पड़ेंगे, लाल पाल बाल, ऐसे आप याद रख सकते हो, लाला लाजपत राय, विपिन चंद्र पाल एंड बाल गंगाधर तिलक, ठीक है जी। और एक पर्सन और आपको यहाँ पर याद रखने पड़ेंगे, औरबिंदो घोष।
नेक्स्ट एंड आज का जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है, which one of the following statement about Subhash Chandra Bose is not correct. ठीक है जी, फोर स्टेटमेंट है तो हमें यहाँ पर देखनी है कि कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है अबाउट सुभाष चंद्र बोस। तो ए है, uh, he appeared the ICS examination in 1920 and stood fourth in order of merit. B statement है he was the president of Indian National Congress in the year of 1938 and 1939. C statement है he had spent in his incarcerated life in a Mandalay jail and D है he took part in the Quit India movement. तो चार स्टेटमेंट को ध्यान से देखिए, चारों स्टेटमेंट को, और इसके बाद आपको वीडियो को पॉज करना है और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर मार्क करना है। तो चलिए, होपफुली अभी तक आपने इसका करेक्ट आंसर मार्क किया होगा। इसका जो सही आंसर है वो है सुभाष चंद्र बोस ने कभी भी क्विट इंडिया मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया ही नहीं, तो ये स्टेटमेंट, स्टेटमेंट क्या हो जाएगी, इनकरेक्ट। ठीक है जी, अब देखिए सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। वैसे मैंने काफ़ी डिटेल में इसको इंडियन नेशनल कांग्रेस के जो मेरे सेशंस थे मॉडर्न हिस्ट्री के या फिर E P F O, E P F O history playlist में आपको देखने को मिल जाएंगे। चलिए यहाँ पर भी हम थोड़ा सा देख लेते हैं। अब बोस ने सिक्योर किया था fourth position in Indian civil service exam and resign कर दिया था 1920 की एंड में या 1921, कई बुक्स में 1921 लिखा हुआ है तो आपको कंफ्यूज नहीं होना। और इनका जो रीज़न था रिजाइन करने का वो क्या था, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में पार्टिसिपेट करना। ठीक है जी। And he along with Deshbandhu Chittaranjan Das was arrested in December 1921। 1921 को इनको फर्स्टली अरेस्ट किया गया। और क्यों अरेस्ट किया गया, क्योंकि ये प्रोटेस्ट कर रहे थे एंगेज्ड, जो प्रिंस ऑफ वेल्स ने हमारे इंडिया में आना था उनके अगेंस्ट ये प्रोटेस्ट कर रहे थे और इसी वजह से इनको जेल में डाल दिया गया था। ठीक है जी। 1924 में कैलकाटा म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के इलेक्शन हुए, सी आर दास यहाँ पर बनते हैं फर्स्ट मेयर और बोस बनते हैं चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। बहुत ही कम उम्र में बोस चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बन चुके थे एंड इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो बंगाल रीजन है उसके ये यूथ कांग्रेस हेड भी थे। ठीक है जी। साथ साथ 1928 में कलकत्ता सेशन में ही become a spokesperson of Indian National Congress and 1930 में इन्होंने, अ, एक तरह से, अ, मिलिटेंट प्रोग्राम चलाया और ये militant programme Indian National Congress के ही एक तरह से विंग थी, आप ऐसे समझ सकते हो। इन्होंने बनाई थी, अ, कांग्रेस डेमोक्रेटिक पार्टी जो प्रमोट करती थी मिलिटेंट प्रोग्राम। ठीक है जी। उसके बाद All India Trade Union Congress के ये प्रेसिडेंट रहे हैं 1931 में एंड, uh, यूरोप में चले गए थे ये 1935 में। और उसके बाद बोस ने यूरोप से, अ, या ऐसे समझो कि इन्होंने एक बुक लिखी है द इंडियन स्ट्रगल। ठीक है, काफ़ी फेमस बुक है इंडियन स्ट्रगल। एंड 1938 में ये फर्स्टली बनते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट। और कौन से सेशन के दौरान ये प्रेसिडेंट बनते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डायरेक्टली पूछ लिया जाता है। हरिपुरा सेशन।
अब 1939 में जब फिर से इलेक्शन होते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंसी के, उस समय भी सुभाष चंद्र बोस महात्मा गांधी जी के जो कैंडिडेट होते हैं पटाभी सीतारमैया, इनको हरा देते हैं, ठीक है जी। और पटाभी सीतारमैया को हराने के बाद ये फिर से प्रेसिडेंट बन जाते हैं 1939 में। लेकिन थोड़ा सा कन्फ्लिक्ट चलता है इनका इंडियन नेशनल कांग्रेस के साथ, क्योंकि उस समय आपको पता है वर्ल्ड वार सेकंड चल रहा था और वर्ल्ड वार सेकंड के दौरान सुभाष चंद्र बोस चाहते थे कि ये बिल्कुल सही मौका है ब्रिटिशर्स को यहाँ से भगाने का। लेकिन आपको पता है हमारे देश में एक बहुत ही समझदार लीडर थे महात्मा गांधी जी, जो चाहते थे कि अभी के लिए हमें बिल्कुल शांति बनाए रखनी है और बिल्कुल शांति के साथ चलते चलते, मतलब वायले वायलेशन का यहाँ पर यूज़ ना करते हुए, वायलेशन ना करते हुए हमें ब्रिटिशर्स से आज़ादी लेनी है। लेकिन सुभाष चंद्र बोस चाहते थे कि बिल्कुल सही मौका है, यहाँ पर हमें वायलेशन करना पड़े या कुछ भी करना पड़े ब्रिटिशर्स का, मतलब एक तरीके से भगाने के लिए हमें कुछ भी करना पड़े, कुछ भी यहाँ पर, चाहे वायलेशन हो, चाहे आप ऐसे करो कि यहाँ पर रिवोल्ट छिड़ जाएँ, तो ये बिल्कुल सही मौका है क्योंकि ब्रिटिशर्स तो बिजी हैं वर्ल्ड वार सेकेंड में। लेकिन यहाँ पर महात्मा गांधी जी नहीं माने, तो अल्टीमेटली महात्मा गांधी जी के साथ जो विचारधारा है वो सुभाष चंद्र बोस की मैच नहीं करती। डेट्स वाई 1939 में प्रेसिडेंट बनने के बाद ये रिज़ाइन दे देते हैं, ठीक है जी। और 1940 में आपको पता है फॉरवर्ड ब्लॉक की स्टार्ट होती है और उसके बाद आईएनए, आईएनए में इनका काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल था, ठीक है जी। जर्मनी जाते हैं, पहले इनको हाउस अरेस्ट कर लिया जाता है 1941 में और उसके बाद ये अफगानिस्तान के रास्ते, अफगानिस्तान में तो आज की डेट में तालिबान ने बहुत ही कहर मचा रखा है, बट चलिए फिर कभी इसको डिस्कस करेंगे। और अफ़गानिस्तान के रास्ते ये जर्मनी पहुंचते हैं। जर्मनी जब पहुंचते हैं तो हिटलर की जो सेना है आ, या हिटलर से यहाँ पर हेल्प मांगते हैं और हिटलर यहाँ पर हेल्प करने के लिए मान जाता है, क्योंकि अल्टीमेटली जब आपने एक पर्सन को हराना हो तो आपने उसके दुश्मन को भी आपको दोस्त बनाना पड़ता है। तो यहाँ पर सुभाष चंद्र बोस भी यही कर रहे थे, ठीक है जी। तो यहाँ पर जो हिटलर है वो सहयोग देने में बिल्कुल भी आनाकानी नहीं करते, मतलब यहाँ पर सुभाष चंद्र बोस को सपोर्ट मिल जाता है। उसके बाद ये सिंगापुर आते हैं, सिंगापुर आकर ये आईएनए को लीड करते हैं। देन आपको बताइए काफ़ी ये एक तरह से आईएनए का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल है। इन्होंने हमारे जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं वहाँ से हमारे इंडिया में जो ब्रिटिश ट्रूप्स हैं उनको भगाना शुरू कर दिया था, ठीक है जी। और सुभाष चंद्र बोस ने एक स्लोगन भी दिया था, you give me blood and I will give you freedom in Burma, ठीक है जी। And he use this slogan to spark patriotism in the heart of Indians residing in different part of the world. और आईएनए ने इम्फाल और कोहिमा वाला रीजन ऑक्यूपाइड कर लिया था 1944 में, और फिर वहाँ से इन्होंने एक नारा दिया था दिल्ली चलो, अब तो दिल्ली जाकर घेरेंगे और ब्रिटिशर्स को यहाँ से भगाएंगे। तो फाइव क्वेश्चन हमने डिस्कस करे, होपफुली आपको इन सभी क्वेश्चन में कोई भी डाउट नहीं होगा। अगर इन केस आपका कोई डाउट है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पोस्ट कीजिएगा। Thank you so much, अपना ध्यान रखिए।